हलो फ्रेंड्स मिहुप लवी और आज हम बनाने वाले हैं संडे स्पेशल मटन लिवर करी यह बकरे की फेपसा है इसको हम अब भी इसकी कटिंग कर लेंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से आता हैं तो यह हमने लिवर कट कर लिया है कुछ इस तरह से लिवर रहता है तो यहाँ पर यह उसका गोथा जो बुलते वह है तो यहाँ पर इसकी यह नली है इसको भी काट लेंगे यह भी खाने में जैसी मतलब हम प्रंची अइसा कुछ भी ऐसा लगता है तो इन सभी को हम पहले काट लेते हैं तो यह है फिपसा बहुत ही ऐसा नरम रहता है आपको कटinha को इसके जो पुछी एज trong की चमुड़ा है that they would be very light कुमिकी यह बहुती सॉफट होते है कि इन सभी की हम कट्टिंग कर लेंगे तो आभ हम ले लेंगे तिल्ली तो इसको कट करके इसके उपर का जो भी चमडा है ना उसको हम निकाल लेंगे सबसे पहले बाद इस तरह से देख सकते हैं देख सकते इजी ली निकल गया वह चमडा और इसको भी काट लेते हैं तो इस तरह से हमारी पूरी कटिंग हो चुकी है अभी हम इसको वाश कर लेंगे तीम-चार अब दब जाएंगे तो यहां में गैस पर पतिला रख दिया है इस सभी चीजों को हम अभी उसमें डाल देते हैं ऐसे ही डालेंगे क्योंकि उसमें थोड़ा सा पानी है अभी हम इसको डाल कर इसको भून लेते हैं थोड़ी देर दो से तीन मिनित तक भून लेंगे तो यहां हमने दो से तीन मिनित तक भून लिया है अभी हम इसमें डाल देंगे एक गिलास के करीब पानी डाल देंगे इसे हम पाच मिनित तक ढपकर पका लेंगे लो मीडियम पाउर में तो यहां पर पाच मिनित भी हो चुकी है और हमारे फेपसा जो है न वो मस्टर पक क लेडी हो चुका है यह देख सकते हैं भूरा सिकुड गया है तो अभी हम गैस को कर देंगे बंद और इसको चानकर हम निकाल लेते हैं अब सब्सब्स बनानी की त्यारी कर लेंगे तो यहां पर हमने गैस पर एक पैन रख दिया है उसमें डालेंगे तीन से चार टेबल इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे और साथ ही में डाल देंगे जीरा इन सबी को हम भून लेते हैं ताकि इसका फ्लेवर अच्छा है यहां ने दो बारी कटी हुए पैज ले लिए है तो इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको भून लेंगे तो यहां भी पैज भी बारी को अच्छा पन ख़तम होने तक हम इसको अच्छी तरीके से भून लेते हैं इसमें आर द्रक लशन का पैज भी अच्छी तरीके से भून चुका है तो अभी हम इसमें डालेंगे दो टोमाटू की प्यूरी ऑसकर तो मैट्व क्योरी जब तक आपना तेल नि छोड़े तो अभी हम इसमें डाल देंगे सुक्य मसाले लाल मिर्च पॉडर, हल्दी पॉडर, धनिया पॉडर, गरम मसाला, जीरा पॉडर, कस्तूरी मेती, और स्वाद के अकॉडिंग नमक, और सब्सक्राइब को अच्छा कलर आना चाहिए इसलिए यहाम ने लिया है कश्मिरी लाल म पॉडर, तो इन सभी को पहले मिक्स कर लेते हैं, तो थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे, ताकि मसाले जो है ना तले को चिपक के जले ना करके, तो इसको मिक्स करके हम इसको दो से तीन मिलिट तक ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे, मसाला नहीं आपर मस्तब पक के बढ़िया तरीके से रेडी हो चुका है, देख सकते हैं कितना बढ़िया दीख रहा है, अभी हम इसमें डाल देंगे मटन लिवर कलेजी, इसको हम इसमें डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे ताकि ये मसाले में अच्छी तरीके से बढ़ जाए, इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इसमें और इसको हम मसाले में ही 2-3 मिनिट तक पकने के लिए छोड़ देंगे, तो यह आपर 2-3 मिनिट हो चुके है, हमारी सबजी भी मस्तब अच्छी तरीके से पक के रेडी हो चुके हैं, तो हम इसको कर रहे ह है, थोड़ी सी तरीक, तो अभी हम इसमें डाल देंगे, एक ग्लास के करेब पानी, और उसको भी मिक्स कर लेंगे, इसको भी हम 2-3 मिनिट तक कवर करकर पकने के लिए छोड़ देंगे, तो यहाँ पर मस्त ऐसे हमारी सबजी बनके रेडी हो चुकी है, देख सकते हैं, अभी हम इसमें डालेंगे, फ्रेश बारिक कटा हुआ धनिया पता, और इसको हम डाल कर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, और गैस को कर देंगे, अभी हम बंद, और अभी हम चलेंगे, सर्फ करने की प्रोसिजर पे, तो यहां देख सकते हैं, हम इसको रोटी के साथ सर्फ किया है, कितनी मस्तफ बढ़िया जबरदस लिए है, इसको आपके घर के सभी सदेश्चे खाने के लिए बेताब रहेंगे, इतनी मतलब जबरदस बनती है सब्सक्राइब अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी